जय जगन्नात मैं आज सेर करने जा रहे हैं अमालू जगन्नात जी को चड़ाय जाने बाले 56 भोग में से एक स्पेसल प्रसाद है जगन्नाची को दो टाइप के अमालू भोग में चड़ाय जाते हैं एक होता है बड़ों अमालू यानि की बड़े साइज के अमालू और एक होता है सानों अमालू यानि की छोटे साइज के अमालू दोनों टाइप के अमालू का टेस्ट सेम होता है स्रेप साइज में छोटा और बड़ा होता है अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर के साथ जोरूर सेयर कीजिए तो आएए फ्रेंड देनना करते हुए रेसिपी देख लेते हैं एक बड़े सहच के बाउल लिये हैं बाउल के अंदर एड़ कर देंगे एक कटोरी आटा आप घर का कोई भी काप कटोरी या ग्लास के नाप से इस रेसिपी को बना सकते हैं जिस कटोरी के नाप से एक कटोरी आटा लिये थे सेम काटोरी के नाप से हाप काटोरी डाल देंगे गुड का पाउडर आप चाहें तो ग्रेट किया हुआ गुड भी एड कर सकते हैं इसके अंदर आटा के साथ गुड के पाउडर को अच्छे से मिक्स्ट कर लेंगे इस टाइम बावल के अंदर कुछ भी एड नहीं करेंगे आटा के साथ गुड अच्छे से मेक्स्ट हो चुके हैं अब थोड़ा थोड़ा करके पानी डालते हुए बैटर बनाएंगे एक साथ जादा पानी ना डाले थोड़ा थोड़ा करके पानी डालते हुए बैटर बनाएंगे बैटर के अंदर कोई भी लम्स नहीं रहनी चाये एक ठीक बैटर बन चुके हैं अब बैटर को एक मिनिट के लिए अच्छे से फेट लेंगे जिससे की बैटर के अंदर जो लम्स है वो पूरी तरीके से खतम हो जाए बैटर को एक मिनिट के लिए अच्छे से फेट लिए है देखिए बैटर जो है एकदम स्मूथ और सिल्की बन चुके है अब बैटर के अंदर थोड़ा थोड़ा करके पानी डालते हुए बैटर को थोड़ा सा पतला कर लेंगे बैटर को बहुत ज़्यादा पतला ना करे बनना अमालू जो है बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनेगा बैटर का थिकनेस दिखा देती हुँ मालपोव बनाने के लिए जैसे हम बैटर बनाते हैं सेम बैशा ही बैटर चाहिए हमें अमालू बनाने के लिए बैटर के अंदर एड़ कर देंगे तीन से चार चुटकी के जितना नमक हाफ टी स्पुन दर्दर आशा पिसा हुआ काली मिर्च का पाउडर एक टी स्पुन दर्दर आशा पिसा हुआ सोप का पाउडर बैटर के साथ नमक, कालिमेर्च और सौप के पाउडर को अच्छे से मिक्स्ट कर लेंगे बैटर के साथ मसाले अच्छे से मिक्स्ट हो चुके हैं अब बैटर को रख देते हैं साइट में जगर्नाजी के भोग मनाने में तेल का यूस नहीं होते हैं इसलिए मैंने घी बैठा दिये हैं गरम होने के लिए घी गरम हो गए हैं अब एड़ कर देंगे एक चम्मच भर के बैटर थोड़ी देर बाद अमालू देखिए मालपुआ के तरह फूल चुके हैं अब अमालू को पलट देंगे अमालू को दो से तीन बार उलोट पलट करते हुए डाक कलर आने तक फ्राई कर लेंगे अमालू का कलर गोल्डेन ब्राउन हो चुके हैं अब अमालू को पैन से बहान निकाल लेंगे और एक पीस अमालू बना के दिखा देती हूँ सेम प्रोसेस से सारे ओमालू को बना लेंगे सारे ओमालू को बना लिये हैं देखिए एकदम पारफेक्ट ओमालू बन के रेडी हुआ है अब ओमालू के उपर रख देंगे तुलसी के पत्ते तुलसी के पत्ते के बिना भगवान जी का भोग का तो कोई मतलब भी नहीं एक बार इस तरीके से बने होई ओमालू को घर में जरूर बनेए और जगन्नाच जी को भोग चड़ेए भगवान जी खुसो जाएंगे और भरभर के आसिरवाद भी देंगे ओमालू बनाने के बाद कॉमेंट करके जरूर बताना कि ओमालू के रेसिपी कैसे बने है वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत बहुत